हलो गाईज चलिए आज हम बात करते हैं गवर्मिन इंप्लाइज को मिलने वाली छोटियों पे तो इसने जो अगर हम रूल की फॉर्म में बुलें तो इस रूल का नाम है CCS Leave Rule 1972 और यह जो आया था सबसे पहले 1 जून 1922 से शुरू हुआ था अब इस पर जो हम बात करेंगे Leave Cannot Claim As A Right Kind of Leave पे भी बात करेंगे Maternity Leave पे बात करेंगे Child Adoption Leave पे बात करेंगे Leave to the Contact Implies उस पर भी हम चर्चा करेंगे और Short Leave जो होती है जो हम 2 गंटे के लिए या 3 गंटे के लिए अपलाई करते हैं Casual Leave को तो जिसे हम sorely बोलते हैं, तो क्या वो मिलनी चाहिए कि नहीं मिलनी चाहिए, study leave, इन पॉइंटों पर हम थोटोरी discussion आज की इस वीडियो में करने की कोशिश करेंगे, देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूँ कि यह जो CCS leave rule 1972 है, सब government implies के उपर applicable है, except इनके contact implies के उप कोई implies है, उनके applicable नहीं है, IIS के उपर यह rule applicable नहीं है, क्योंकि इनके अपने rule है, और railway implies के लिए भी यह rule जो है, वो applicable नहीं है, अब rule साथ बोलता है कि government implies cannot claim this leave as a right, means हम यह नहीं बोल सकते की छुट्टी हमारा दिकार है, बट इसमें जो government of India के जो कुछ decision है, उसमें यह बताया गया है कि government servant should encourage to take regular leap, government implies को regular leap लेने के लिए motivate करते ना चाहिए, ताकि तो refresh हो जाता है, और थोड़ा एक working है, उसमें भी उसमें performance में improvement होती है, और एक और इसमें GIO है, government of India का जो एक decision है, उसमें बताया गया है कि जब last के 10 साल government implies के रहते हैं retirement के लिए, तो उस time उनको क्योंकि liabilities बढ़ जाती है, responsibilities बढ़ जाती है, तो उस time generally उनकी अगर छुटी के लिए apply करते है, तो उसे leave sanction authority है, उसको छुटी दे देने चाहिए, अगर हम बात करेंगे कि क्या kind of leave को convert किया जासकता है, हाँ rule 10 में ये बताये गया है, कि अगर जैसे मालो आपने earn leave के लिए apply किया और आपको बा leave पे अगर आपको इसको convert करना चाहते हैं, कर सकते हैं, बट इसका provision ये है कि आपको बिदिन बन मन चुट अपको apply करना पड़ेगा, और leave sanction authority जाब उसको change करते हैं, अब अगला एक बात ये भी आती है कि क्या इसको combine करते हैं, yes, kind of leave को आप एक दूसरे को आप सुमें combine करते ह आप early पे हैं, तो early के साथ आप चाहें तो HPL भी लेखते हैं, leave not due लेखते हैं, committed leave लेखते हैं और extraordinary leave लेखते हैं, बट इसमें एक प्रवीज़ो ये भी है कि casually क्योंकि जिसे हम एक kind of leave नहीं मानते हैं, तो ये जो casually के साथ कोई भी छुटी जो हम साथ में combine नहीं कर सकते हैं, इसमें एक और प्रवीज़ो है कि अगर half day की casually अगर आपके पास सिर्फ रही है और आप afternoon छुटी पे जा रहे हैं, तो उस तिती में आप casually को भी combine कर सकते हैं, next ये हम देखेंगे कि apply करना पड़ेगा और sanction करना पड़ेगा, ये नहीं कि हम छुटी काटके आगे और बाद मे apply करेंगे, इसके एक set rule है कि जब भी हम early leave या kind of leave के लिए हमने जाना होता है, तो सबसे पहले हम इसको एक prescribed form है, formula 1, मैं आपको भी दिखाऊंगा कैसा होता है, उस पे हमें apply करना पड़ेगा, 15 दिन advance में पहले हमें apply करना पड़ेगा, ऐसा नहीं है कि अगर हमने कल जाना तो आज चुटी हम दे देंगे, और leave sanctioning authority उसको sanction करेंगे, और जैसे ही sanction हो जाती है और आपने जिस दिन office छोड़ना होता है, उस दिन आप station leave दे के जाएंगे, और जिस दिन आपने चुटीयां काटके अपने office में join कर रहे हैं, उस दिन आपको अपनी joining jobo यहाँ पे अपने office मे दे नहीं होगे, next, maximum continuous leave कितनी ले सकता है, government applies continuously एक spell में 5 साल से जादा छुटीयां नहीं ले सकते हैं, अगर वो चाहें, तो यह kind of leave में combine करके ले सकते हैं, जैसे earn leave ले ले ली, commit or leave ले ले ली, या extra ordinary leave ले ले ली, पर 5 साल से जादा continuous leave नहीं मिल सकती, government applies को, next, अब इसके पड़ेगा, form number 1 पे, यह देखिए, form number 1 है, जिस पे आपको apply करनी पड़ेगी, next, इन स्थितियों में, जो leave है, नहीं grant की जाज़ती है, जैसे कि कोई government implies जो है, वो suspension पे है, या ऐसा implies जिसके लिए, जो dispensary authority को लगता है, कि हमने इसको dispens करना है, remove करना है, या कंपल से retire करना है, इस तिति में भी government implies को जो leave, जो नहीं दिजाजती है, एक बात आती है, कि जैसे हम medical leave बोलते है, medical leave किसी भी प्रकार की कोई leave नहीं है, leave, जनली हम HPL को या commit to leave को medical leave बोल देते हैं, बट medical leave उसे हम नहीं बोलेंगे, medical leave का मतलिए है, कि यहां पे, कि medical certificate पे जब आप कोई leave ल पे कोई leave लेना चाते हैं, तो आप ले सकते हैं, उसमें medical certificate देने की जूड़ नहीं है, HPL पे, बट इसमें एक और प्रविज़ो है, कि 7 दिन से instruction है, HP State Government की, कि अगर आपने 7 दिन से ज़्यादा medical certificate पे अपने leave पे जड़ा है, तो आपको जो यह certificate है, यह government department, government hospital से जो अपने होना चाहिए, आगला जो question है, कि combination of leave with holidays, क्या हम यह जो leaves है, मैंने बताया कि casual leave के साथ तो combine नहीं कर सकते हैं, question नहीं आता है कि क्या यह holidays है, जैसे second Saturday, Sunday, या फिर कोई और holiday है, क्या उसके साथ यह leave है, combine की जा सकती है, yes, यह जो है, अगर आपकी prefix और prefix जो है, इसको किया जा स है, next, अब मैं बात करूँगा, kind of leave पे, देखिए, दो type की leave रहती है, एक तो recognized kind of leave रहती है, और एक उती है, unrecognized kind of leave, यह क्या है, इस पे हम चर्चा करिए, देखिए, recognized kind of leave पे, क्या रहते है, जैसे earn leave है, फिर earn leave, ऐसे government plies है, जो vacation, या जैसे teachers है, vacation department में है, फिर HPL होती है, हाफ पे leave है, committed leave है, leave not due है, और जो extraordinary leave है, फिर unrecognized type की जो leave है, इसे हम बोलेंगे maternity leave, paternity leave, child adoption leave, child care leave, sick leave, और study leave, हम एक-एक पे मैं कोशिश करूँगा, एक-एक leave पे, एक separate video बनाने की, क्योंकि यहां बनाऊंगो तो video बहुत लंबी हो जाएगी, मैं एक video specially बनाऊंगा, early पे उसके बाद हम लेंगे HPLP, committed leave पे, ताकि आप इनके बारे में detail में जान सकें, देखिए, यह जो जितनी भी leave है, जैसे मैंने बुलना recognized and unrecognized kind of leave, जो है, इसमें से कुछ एक leave है, जो HP state government ने adopt नहीं की है, जैसे child adoption leave है, या child care leave है, यह इसका एक letter है, जिसको आप यहां से देख सकते हैं कि कौन-कौन सी leave job, जो हमने leave rule से adopt नहीं की है, तो फिर जब भी कोई leaves, हमने leave पे जाना होता है, तो उसकी competent authority है, जो जिसे हम leave sanctionary authority पूलते है, तो वो भी हमें पता होना चाहिए कि कौन है, जैसे extra ordinary leave पे उस rule में clearly बताया किया है, कि इसमें, या तो head of the department, या leave sanction, जो आपका opinion authority ही, जो है, वो competent इसके लिए है, extra ordinary leave पे, और अगर आपने, इन्होंने delegate कर रखे हैं पाप रहे हैं, तो फिर depend करता है, कौन से department है कि इसको delegate कर रखे हैं, तो इसकी बारे में हम detail में बात करेंगे, leave को encouragement किया जाता है, बट मैं आपको दाओं कि leave rule में हालकि ये बताय है कि अगर आपकी earn leave कम है, तो HPL को भी convert किया जा सकता है, बट हिमाचल में ऐसा नहीं है, उस पर भी मैं detail में चर्चा करूँगा, कि सिर्फ earn leave है, उसे ही commute किया जा सकते हैं, और उसे ही हम leave encouragement कर सकते हैं, HPL को convert नहीं कर सकते हैं, करी बर question आता है कि suppose करो कि revise होती हैं बाद में तो क्या इसको हम revise के लिए revise होते हैं, तो क्या इसको हम revise कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं, उसके उपर भी हम चर्चा करेंगे, अभी मुझे लगता है कि मैं जादे इस पर चर्चा करूँगा तो वीडियो लंबी हो जाएगी, मैं ये आपसे जाना चाहूँगा, कि जो paternity leave 15 दिन की leave rule के accordingly government implies को मिलती है, तो मेरा question ये है कि क्या ये जो contact के implies है, क्या इनको भी patently मिलती है, अगर आपको लगता है हाँ, तो option 1 पे click करके और yes लिखें, और अगर आपको लगता है कि no, तो option 2 आप comment box में लिखें, और इसी तरह अगर आप मुझे लगता participate करते रहेंगे, तो एक तो आपका भी knowledge बढ़ेगा, और मेरी भी motivation बनी रहेंगी, इनी सब्दों के साथ मैं कोशिश करता हूँ कि आपको latest update देता रहूँ, अगर आपको अच्छा लगे तो मेरे channel को HP notification by संख्यान मेरे channel है, उसको subscribe जुरूर कहें, ताकि हर notification आपके पास पहुंचते रहें, और यह bell icon है, इसे जुरूर क्लिक करें, ताकि जल्दी सजल्दी मेरी notification आपके पास पहुंचाए, वीडियो अच्छी लगे तो like और share जुरूर करिए, और अगर आपके कोई query है, या आप किसी topic भी वीडियो चाहते हैं, या कोई आप चाहते हैं कि उस पे आपको अभी भी क कुछ जाना चाहते हैं, तो comment box में जुरूर लखें ताकि मैं आपको उसके उपर वीडियो या जो अपनी opinion जो देशकों, इनी सब्दों के साथ की watching HP notification भाई संख्यान, जै हिन, जै हिमाचल